Hello Radhe Radhe, good afternoon. दोपहर के बज रहे हैं तीन, कड़ाके की पड़ रही है दोपहर। मतलब इतनी ज़्यादा धूप थी कि निकलने का जो है ना बिल्कुल मन नहीं कर रहा था, लेकिन मन को मारते हुए पहुँच गए बाज़ार। और यहाँ पर बेटे के लिए ली है हमने नई साइकिल। बहुत दिनों से इंतज़ार कराया है, फिर उसके बाद जो है ना फाइनली आज उसको साइकिल दिला दी। और बच्चों को जब जैसे ही मतलब वो कुछ चीज़ मांगे ना, उनको कभी एकदम नहीं दिलानी चाहिए, थोड़ा सा उनको वेट करवाना चाहिए, फिर जो है ना उसके बाद उन्हें नई चीज़ दिलवाओ आप। तो बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहा था, एक साल के बाद फाइनली उसको साइकिल दिलवाई है। वैसे उसकी साइकिल जो पहले की साइकिल थी वो ख़राब हो चुकी थी, क्योंकि तीन चार सालों से लगातार ट्यूशन आना, स्कूल जाना, मतलब डेली आना जाना रहता था, तो एकदम बेकार हो चुकी है। तो बस उसके लिए नई साइकिल आ रही आई और बहुत ज़्यादा खुश था आज तो, मतलब उसका जो खुशी का लेवल था ना बहुत ज़्यादा हाई था। यहाँ और हमारे यहाँ जब भी कोई नई चीज़ आती है ना, उसका पूजन हम ज़रूर करते हैं। तो यहाँ पर पंडित जी जो है ना उसका पूजन कर रहे हैं और मैं बना रही हूँ आप सबके लिए वीडियो। पूजा करने के बाद देखिए पंडित जी ने भी साइकिल चला ही ली। तो उनको तो बहुत अच्छे से साइकिल आती है, लेकिन हाई साइकिल चलाना जो है ना मुझे बिल्कुल भी नहीं आती। मुझे साइकिल चलाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, लेकिन आती नहीं है। जब बचपन में जब मैं पढ़ा करती थी उस समय जो है ना मुझे साइकिल का बहुत मन था कि मेरे पास एक साइकिल हो, लेकिन समय ऐसा था, सिचुएशन ऐसी थी कि ऐसा हो नहीं पाया और वो समय जो है ना ऐसे ही बीत गया। अब जो है ना इतनी हिम्मत नहीं होती सीखने की, और वो एक क्रेज़ होता है ना, वो क्रेज़ भी नहीं रहा है। तो बस इन इन्हों इन्होंने जो है ना मुझे बहुत बोला कि नहीं नहीं चलो मैं चलवाता हूँ, तुम सीखो। तो थोड़ी सी मैंने चलाई, लेकिन मैं नहीं चला पा रही हूँ, क्योंकि जो होता है ना एक हाथ आपका सेट होता है साइकिल पे, तो वो मेरा नहीं हो पा रहा है। लेकिन मेरा बहुत मन है कि मैं साइकिल चलाना सीखूँ और फिर देखते हैं कितना सीख पाती हूँ, कोशिश करूँगी। और जब मेरी कोशिश सक्सेसफुल हुई तो आप लोगों के साथ मैं पक्का शेयर करूँगी। लेकिन एक बात आप लोगों से कहना चाहूँगी, जिस समय पर जो चीज़ हमें चाहिए होती है अगर वो मिल जाती है ना तो उसकी खुशी अलग होती है। अब इस साइकिल का मुझे इतना क्रेज़ नहीं रहा है, एक समय पर बहुत मन था, लेकिन ये ख्वाहिश जो है ना बस अधूरी ही रह गई। कोई बात नहीं, आ जाते हैं अपनी किचन में और मैं कर रही हूँ यहाँ पर शाम के खाने की तैयारी। आजकल जो है ना मसाला बांट कर मैं सब्जी बनाती हूँ। मेरा बहुत मन था वो एक तरी वाली जो सब्जी है ना, वो हमेशा जो है ना इस तरह से मसाला बांट कर अगर आप सब्जी बनाते हो तो एक ऊपर से तर, तरी टाइप की आ जाती है, वो खाने में जो है ना बड़ा मज़ा आता है। तो बस मैंने इसमें मसाले में क्या डाला है, थोड़ा सा सूखा धनिया डाला है, जो खड़ा वाला सूखा धनिया होता है वो डाला है, लाल मिर्च डाली है, तीन लाल मिर्च डाली है, जो कि खूब तीखी होने वाली है सब्जी। पंडित जी से मुझे डांट भी पड़ेगी क्योंकि ये जो है ना बिल्कुल भी तीखा नहीं खाते। वैसे ज़्यादातर हमारे यहाँ सादा सिंपल खाना ही बनता है, लेकिन कभी-कभी होता है ना कि थोड़ा सा तीखा और वो तर तेल वाला मिर्ची वाला खाना खाओ, तो बस मेरा बहुत दिनों से मन था, तो बस मैंने दो तीन दिनों से लगातार इसी से मसाला आजकल मैं बांट रही हूँ। इसको हाल के साथ धोकर रख देती हूँ और बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनती है।
खाने पीने की तो मैं बहुत ज़्यादा शौकीन हूँ, आप लोगों को बातों से ही समझ में आ जाता है। तो बस यहाँ पर आज मेरा पूरा दिन जो है ना इतना व्यस्तता वाला निकला है कि दो मिनट भी जो है ना मैं आज दोपहर में लेट नहीं पाई। सुबह जो है ना आज हमारे यहाँ कुछ भी नहीं बनाया था मैंने, क्योंकि आज हमारा निमंत्रण था पूरे परिवार का, तो सुबह के समय तो हम वहीं खाना खा कर आए थे। दोपहर के समय बस ऐसे ही बातचीत, कोई मिलने जुलने वाले आ गए, तो बस उसी में जो है ना पूरा दिन आज हमारा चला गया। और उसके बाद हम लोग साइकिल लेने चले गए थे, थोड़ा सा मार्केट से थोड़ा बहुत सामान भी लेकर आए। तो इस तरह से जो है ना पूरा दिन आज हमारा निकला। अब जो है ना मेरे अंदर इतनी <laughs> ताकत नहीं थी कि मैं खाना बना सकूँ, लेकिन खाना तो बनाना पड़ेगा। तो बस जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर जो है ना यहाँ पर मैंने सब्जी बघार दी है। सब्जी किसकी बना रही हूँ मैं? बना रही हूँ यहाँ पर बरी की सब्जी। बरी आप लोगों को पता होगा वैसे, मूँग की दाल की जो बड़ियाँ बोला जाता है वो मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो बस सबसे पहले जो है ना मैं बड़ी को भून लेती हूँ। हल्का सा मैंने तेल डाला है और उसको अच्छे से थोड़ा सा मैं भून लूँगी ताकि उनमें जो कच्चापन रहता है ना वो ना रहे। और ढेर सारे अभी मांजे हैं मैंने बर्तन, इतने सारे बर्तन हो जाते हैं ना मैं आपको क्या बताऊँ। तो आप लोग बोलोगे दीदी आप बर्तनों को मांजना क्यों बोल रही हो, क्योंकि ये जो है ना हमारी रेगुलर भाषा है। हमारे यहाँ बर्तनों को मांजना ही बोलते हैं, वैसे बर्तनों को साफ़ करना बोला जाता है। होती है एक जगह की एक भाषा होती है कि मतलब उस शब्द से उसी शब्द को मतलब बुलाया जाता है, तो बस वही है। यहाँ पर मसालदानी में जीरा ख़त्म हो गया था, इसको मैं किस तरह से बघार रही हूँ जल्दी जल्दी थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। सरसों का तेल डाला है, उसमें थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है और थोड़ी सी हींग डाल दी है। और ये मसाला मैं थोड़ी सी हल्दी मिलाकर जो है ना, हल्दी तो देखिए मैं इकट्ठा पिसवा कर रखती हूँ, मसाले मैं इकट्ठे पिसवा कर नहीं रखती हूँ, क्योंकि मसाले के अंदर फूड जो है ना वो फ्लेवर जो होता है ना, स्वाद होता है, वो नहीं रहता है। और इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम कर दूँगी, उसमें जो है ना इस मसाले को मैं भूनने वाली हूँ। फिर देखिए बनेगी बेस्ट वाली सब्जी। यहाँ पर चार पांच आलू मेरे रखे हुए थे उबले हुए, तो बस उन आलूओं को भी जो है ना इन बरियों के साथ मैं मिक्स कर दूँगी। बढ़िया सी सब्जी जो है ना बनकर तैयार हो जाती है।
जो
बड़ी की जो सब्जी होती है ना उसको थोड़ा सा आप रसीला बनाए ना तो ही सही रहता है, क्योंकि बरियाँ जो है ना पानी एब्जॉर्ब कर लेती हैं। तो थोड़ा सा मैं इसको पतला रख रही हूँ और ये मसाले की जो कटोरी है इसको भी मैं इसमें धोकर डाल दूँगी। और शाम के समय जो है ना बरी की सब्जी बड़ी अच्छी लगती है, ठंडी रोटियों के साथ बरी की सब्जी का जो कॉम्बिनेशन होता है ना बेस्ट होता है। लेकिन मैं तो यहाँ पर गर्म रोटियाँ बनाने वाली हूँ। किचन का जितना काम निपट सकता है उतना निपटाने की जल्दी जल्दी सो कोशिश कर रही हूँ, लेकिन आज जो है ना सच में मुझ पर काम नहीं हो रहा। जिस दिन अगर मैं एक आध घंटा लेट ना पाऊँ, मतलब थोड़ा सा आराम कर लेते हैं, भले ही सो ना, थोड़ा सा आप आराम कर लो ना तो आपके शरीर में एक अलग सी एनर्जी आ जाती है। लेकिन आज तो जो है ना बहुत व्यस्तता वाला समय रहा है। और हाँ, मुझसे सभी लोग पूछते हैं दीदी ये कुर्ती आपने कहाँ से ली जो मैंने आज पहन रखी है। तो ये जो है ना मैंने फ़्लिपकार्ट से ख़रीदी थी, लिबास ब्रांड की ये कुर्ती है, बहुत ही अच्छे और सस्ते ऑफ़र पर मुझे मिली थी, शायद ढाई सौ या तीन सौ के लगभग मैंने इसको ख़रीदा था। एक्चुअल रेट तो देखिए नहीं मालूम, एक साल हो गया इस कुर्ती का, लेकिन ये कुर्ती जो है ना बेस्ट कुर्ती है। मतलब इसका जो फैब्रिक है, जो कपड़ा है ना, बहुत ही ज़्यादा एकदम प्योर कॉटन है, गर्मी इसमें बिल्कुल भी नहीं लगती है। और इसका प्रिंट मतलब बहुत बेस्ट कुर्ती है, अगर आप लेना चाहते हो ना तो बेस्ट है। मैं किसी का प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, लेकिन बहुत अच्छी कुर्ती है, एकदम पैसा वसूल। बस यहाँ पर मैंने धनिया जो है ना बाहर निकाल दूँगी और धनिया जो है ना मैं कभी धोकर नहीं रखती क्योंकि जब भी आप धनिया धोकर रखते हो ना धनिया एकदम ख़राब हो जाता है। तो मैं इस तरह के प्लास्टिक के डिब्बे में रखती हूँ और जब इसको डालना होता है तब इसको धोती हूँ। तो बस मैं इसको धोकर जो है ना धनिया काट कर रख दूँगी। तो आज जो है ना साढ़े पाँच बजे से जो है ना मैं काम पर लग गई थी, सब्ज़ी मैंने बघाड़ दी है, बहुत सारे ढेर सारे बर्तन भी मैंने साफ़ कर दिए आटा जो है ना मैं लगा के रख दूँगी। आधा आधा या पंद्रह मिनट पहले अगर आप गर्मियों में आटा लगा के रख देते हो ना तो रोटियाँ बड़ी अच्छी बनती है, सॉफ्ट सॉफ्ट रोटियाँ बनती हैं। आज सुबह खाना नहीं बनाया ना तो इस समय जो है ना मुझे भूख भी लगने लगी है, बड़ी तेज़ों से भूख लग रही है। आज का खाना पीना ऐसे ही रहा, सुबह बस निमंत्रण में जो खाना था बस वही खा कर आया, दोपहर में हमने कुछ भी नहीं खाया और शाम के समय आज चाय भी नहीं पी है तो बस वही है कि खाली पेट हो चुका है तो विकट वाली भूख लग रही है। लेकिन वही होता है ना, दोनों टाइम जो है ना खाना खाया नहीं जाता, दोनों टाइम जब वक्त मिलता है ना तो उस समय सोया भी नहीं जाता है तो हो सक, जितना हो सकता है उतना नियम हम फॉलो करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो बस यहाँ पर मैंने आटा लगा के खाने की तैयारी तो लगभग पूरी हो चुकी है, अभी जो है ना दोनों वक्त मिलने का समय है तो इस समय जो है ना मैं करती हूँ पूजा पाठ। यहाँ पर पंडित जी भी जो है ना इस समय अपनी पूजा पाठ करते हैं, जो कि अक्सर मैं वीडियो में आपको दिखाती रहती हूँ, क्योंकि उनकी संध्या का इस समय समय रहता है और इसी समय जो है ना मैं अपनी पूजा करती हूँ। अपनी पूजा क्या, मैं अपनी पूजा का रूटीन पूरा करती हूँ, भगवान की पूजा करती हूँ। तो बस यहाँ पर रामायण के लिए मैंने आसन वगैरह बिछा लिया है, चौकी बिछा ली है और इसी आसन पर बैठकर पूजा करती हूँ। ये जो है ना मेरा बड़ा पुराना आसन है, इस आसन को देखकर मुझे अपनी साला की याद आ जाती है। तो जब मेरी शादी होकर आई थी ना तो इसी आसन पर बैठकर मैं पूजा करती थी, जब शुरू शुरू में पंडित जी ने मुझे पूजा करना सिखाया था। तो अब भी जब बहुत पुराना आसन है, जब से मैंने कोई आसन बदला ही नहीं, क्योंकि उसका क्या बिगड़ता है, फटता थोड़ी ना है आसन। बस आज सुबह जो है ना खूब सारे मैंने कपड़े धोए थे, ये सारे कपड़े ऊपर से लेकर हिरम आया था, मैं लेकर नहीं आई हूँ, तो इन सबकी घड़ी कर दूँगी। जितना काम निपटे उतना बढ़िया है। फिर जो है ना रात में टाइम पर मैं फ्री हो जाऊँगी, उसके बाद मैं आराम से फिर आराम करने वाली हूँ। शाम के बज चुके हैं सवा सात, ये भी अपनी पूजा से फ्री हो रहे हो गए हैं, तो हम सब लोग मिलकर जो है ना कर रहे हैं आरती। कभी कभी मैं आरती कर लेती हूँ, कभी मेरा बेटा कर लेता है, कभी पंडित जी कर लेते हैं, तो इनमें हम तीनों में से कोई भी कर लेते हैं, लेकिन आरती में शामिल सभी लोग होते हैं। पीछे जो है ना खड़े हुए हैं दोनों जन। तो बस यहाँ पर भोग जो है ना दोपहर में लगाया था हमने केले का भोग, बता रही थी ना आज सुबह सिर्फ ठाकुर जी के लिए हलवा बनाया था, उसके बाद दोपहर में कुछ भी नहीं बना आज हमारे यहाँ पर। बस यहाँ पर लाइट ऑन करके अब जो है ना मैं रोटियाँ सेकने वाली हूँ। सब्जी जो है ना बनकर तैयार हो गई है और देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। देखिए कितना सारा मैंने इसमें पानी डाला था, पूरा इसमें एब्जॉर्ब हो गया। तो बस बड़ियों का यही होता है, बहुत सारा पानी ये पी लेती हैं, तो अब थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी डालें। बस यहाँ पर रोटियों की तैयारी कर रही हूँ और रोटियों का जितना भी सामान होता है, तवा, उस्सा, बेलन, और जो है ना मैं आजकल इसी डलिया में रोटी रखती हूँ। इसमें जो है ना रोटियाँ ख़राब नहीं होती हैं और सही लगता है मुझे डलिया में रोटी रखना, खासकर गर्मियों के सीज़न में, क्योंकि गर्मियों के सीज़न में जो है ना एक अलग सी स्मेल आ जाती है। वैसे दोनों टाइम रोटियाँ बनती हैं, लेकिन फिर भी इस डलिया में मुझे रखना अच्छा लगता है। बस यहाँ पर पहली रोटी आज गाय की बनेगी, क्योंकि आज सुबह के समय जो है ना मैंने रोटियाँ नहीं बनाई थी, डायरेक्ट शाम को बना रही हूँ। सुबह की बार हलवे का मैंने भोग लगा दिया था अपने ठाकुर जी को। और देखिए मैं रोटियाँ कैसे बनाती हूँ। ऐसे रोटियाँ पता है कौन बनाता था? मेरी दादी बनाती थी। ये स्टाइल जो है ना मैंने अपनी दादी से सीखा है। तो हर चीज़ मैंने हर हर एक इंसान से सीखी। एक पर्टिकुलर इंसान से मैंने कुछ नहीं सीखा, मतलब जहाँ पर भी जो सीखने के लिए मिला बस हम सीखते चले गए। और इस तरह से अगर रोटियाँ बनाते हो ना तो ज़्यादा आपको बेलनी नहीं पड़ती और बार बार जो है ना आपको खूब सारा जो आटा ऊपर से आप लगाते हो ना वो लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, देखिए मैंने यहाँ पर लोई बनाई और लोई बनाने के बाद बस इसको एक बार मैं आटे में इस तरह से लपेटूंगी। लपेटने के बाद जो है ना हाथों से इस तरह से मैंने गूंज दिया है, शायद आपको दिख नहीं पाया क्योंकि कैमरा शायद उधर को था। और यहाँ पर देखिए रोटी सेक कर तैयार हो गई, हाथों से इस तरह से झड़ा दिया। इस तरह से इसलिए किया जाता है ताकि जो एक्स्ट्रा आटा होता है ना वो निकल जाता है, क्योंकि फिर जो है ना वो बगड़ता है आटा, जो आप एक्स्ट्रा परोतन हमारे यहाँ उसको बोला जाता है। और देखिए पहली रोटी बढ़िया से फूल कर तैयार हो गई है। यहाँ पर रख दिया है तवा, इसको पलट देंगे हम। और देखिए इतनी जो है ना गूंज देती हूँ मैं इसको, इतना बड़ा कर देती हूँ, बस इत, एक ही बार एक दो तीन चार बेलना इस तरह से मैंने फेरे हैं और दोबारा मुझे परोतन लगाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ी। तो अगर वैसे सिंपल लोई की बनाती हूँ ना तो दो तीन बार परोतन लगाना पड़ता है, क्योंकि रोटी जो है ना नीचे चिपकने लगती है। तो ये आप सब भी आ जाइए हमारे साथ भोजन का आनंद लेने। ठाकुर जी को सबसे पहले मैंने भोग लगा दिया। यहाँ पर मटके का पानी तांबे के लोटे में भरकर एक साथ रख लेती हूँ। शाम का भोजन हम लोग साथ में ही करते हैं तो अच्छा लगता है। यहाँ पर देखिए तीन गिलास रख दिए हैं, लोटा सब पूरी मैंने तैयारी कर दी है, सबके लिए खाना भी परोस दिया है। बस पंडित जी की फ़ोन से बातें ख़त्म नहीं हो रही हैं। आपके घर में भी ऐसा होता है कि मुझे ज़रूर बताना। जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे।